Hello everyone, welcome to commerce lectures. I am Neha. आज हम करेंगे class 11 businessstudies and आज का हमारा टॉपिक है difference between departmental store and chain store. So पहले इन दोनों के एग्जाम्पल बता देती हूँ ताकि ये सब समझने में और आसानी हो जाएगी। डिपार्टमेंटल स्टोर का एग्जाम्पल है जैसे कि बिग बाजार, चेन स्टोर का एग्जाम्पल है जैसे कि बाटा का शोरूम। सो, अगर आप एक डिपार्टमेंटल स्टोर देखेंगे तो वहाँ पे बहुत सारे टाइप के प्रोडक्ट्स दिख जाएंगे, बहुत सारी वैरायटी दिख जाएगी एक ही छत के नीचे। जैसे कि आपने देखा होगा बिग बाज़ार में अगर जाएंगे तो आपको कपड़े, जूते, अगर ज्वेलरी खरीदनी है, कुछ खाना पीना है, सब चीज़ें एक ही जगह पे आराम से आपको अवेलेबल हो जाती हैं। लेकिन अगर चेन स्टोर की बात करें तो यहाँ पे क्या होता है, सिर्फ वन लाइन ऑफ प्रोडक्ट होता है, यानी एक ही टाइप के प्रोडक्ट यहाँ मिलते हैं। जैसे कि बाटा के शोरूम में अगर आप जाएंगे तो आपको सिर्फ शूज़, सैंडल वगैरह मिलेगी, कपड़े वगैरह या खाने पीने की कोई चीज़ नहीं मिलेगी। Next is credit and cash basis. So departmental store है, इसमें कैश में भी गुड्स बिक जाते हैं और कभी-कभी क्रेडिट में भी गुड्स बिक जाते हैं। जैसे कि अगर कोई रेगुलर कस्टमर है या रेप्यूटेड कस्टमर है तो हाँ, ये थोड़ा बहुत जो है सामान उधार में दे देते हैं। लेकिन अगर चेन स्टोर्स की बात करें और ये बड़े-बड़े शोरूम्स में आप जाएं तो आपको गुड्स जो है कैश में ही मिलेंगे, आप उधार नहीं खरीद सकते हो। Next point is location. So departmental store जो है वो बड़े-बड़े शहरों में होते हैं, सेंट्रल मार्केट में होते हैं, बड़े-बड़े शॉपिंग मॉल्स पे होते हैं, यानी ऐसे एरिया में होते हैं जो बहुत ज़्यादा पॉश हो और बहुत ज़्यादा जहाँ पे क्राउड आता हो। जैसे कि बिग बाज़ार आपको आपके घर के आसपास कहीं नहीं दिखेगा, किसी भी लोकेलिटी में, किसी मॉल वगैरह में या कहीं दूर सेंट्रल मार्केट में देखेगा। लेकिन अगर चेन स्टोर की बात की जाए तो ये लोकेलिटीज़ में भी होते हैं, जैसे कि बाटा का शोरूम, लिबर्टी का शोरूम है ना, ये छोटे-मोटे ब्रांड्स जो होते हैं आसानी से आपके आसपास भी किसी छोटी-छोटी मार्केट में भी इनके शोरूम्स मिल जाते हैं। नेक्स्ट इज रिस्क। तो डिपार्टमेंटल स्टोर में ज़्यादा रिस्क होता है, जैसे कि अगर फैशन में चेंज आ गया तो क्या होगा, डिपार्टमेंटल स्टोर को ज़्यादा रिस्क होगा। क्यों? क्योंकि वो एक ही शोरूम है जिसमें कि बहुत सारा स्टॉक भरा हुआ है, तो सारा रिस्क उसी अकेले ही डिपार्टमेंटल स्टोर को झेलना पड़ेगा। लेकिन अगर चेन स्टोर की बात की जाए तो इसमें बहुत सारे स्टोर होते हैं, पूरी सिटी में होते हैं ये सारे स्टोर्स, तो रिस्क जो है स्प्रेड, यानी हर एक को बियर करना पड़ता है थोड़ा थोड़ा, ठीक है। यहाँ पे क्या था, एक ही शोरूम पे सारा रिस्क आता है, लेकिन इस केस में क्या है, चेन स्टोर में हर एक शोरूम पे थोड़ा थोड़ा सा रिस्क आता है। नेक्स्ट है आपका types of customers. Departmental store में किस टाइप के कस्टमर्स ज़्यादा जाते हैं, जो हायर इनकम ग्रुप के होते हैं, यानी थोड़े से रिच टाइप के लोग ज़्यादा जाते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि जो बिग बाज़ार वगैरह होते हैं इनमें क्या होता है, कपड़े वगैरह काफ़ी कॉस्टली होते हैं।
मतलब वही सेम ड्रेस आप आसपास के किसी लोकल रिटेलर से सस्ते में खरीद सकते हैं, इन पे थोड़ी सी जो है महँगा सामान मिलता है, इसलिए हायर इनकम ग्रुप के लोग जाते हैं। लेकिन अगर चेन स्टोर की बात की जाए, जैसे कि बाटा का शोरूम है, तो इसमें क्या होता है, ये हर एक टाइप ऑल इनकम ग्रुप यानी हर एक टाइप के लोगों को जो है अट्रैक्ट करता है। जैसे कि बाटा की चप्पलें आपने देखा है कितनी सस्ती भी आती हैं, कितनी महँगी भी आती हैं, आप आसानी से कोई भी जो है नॉर्मल इंसान भी उन्हें अफोर्ड कर सकता है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका सर्विसेज। सो अगर आप किसी डिपार्टमेंटल स्टोर पे जाते हैं, वो बहुत सारे टाइप के सर्विसेज प्रोवाइड कराते हैं, जैसे रेस्टोरेंट्स होते हैं, उनमें रेस्ट रूम्स होते हैं। बिग बाज़ार में जाएँगे तो आपको रेस्टोरेंट रेस्टोरेंट्स मिल जाएँगे, रेस्ट रूम यानी वॉशरूम्स वगैरह भी मिल जाएँगे, काफ़ी बड़ा होता है बिग बाज़ार, है ना। लेकिन अगर आप किसी चेन स्टोर में जाएँगे, जैसे कि बाटा के शोरूम में जाएँगे, तो वहाँ आपको जो है एक ही शोरूम होता है, एक छोटा सा ही जो है दुकान होती है, उसके अंदर कोई रेस्ट रूम नहीं होता है। मतलब आज जो लोग घूमते हैं बेसिकली उनकी बात कर रही हूँ, विजिट करने आते हैं उसे, उनके लिए कोई रेस्ट रूम या रेस्टोरेंट नहीं होता है। डेकोरेशन की अगर बात की जाए तो डिपार्टमेंटल स्टोर जो है उनकी अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट डेकोरेशन होती है। जैसे कि किसी बिग बाज़ार को आपने देखा होगा अलग तरीके से डेकोरेट किया होगा, या कोई दूसरी जगह पे बिग बाज़ार होगा उसको अलग तरीके से डेकोरेट किया होगा। लेकिन अगर चेन स्टोर की बात की जाए तो उनकी यूनिफॉर्म डेकोरेशन होती है एंड डिस्प्ले स्टाइल। यूनिफॉर्म मतलब हर एक स्टोर में बिल्कुल सेम डेकोरेशन होती है। जैसे कि आपने देखा होगा बाटा के शोरूम में रेड कलर से बाटा लिखा होता है कर्सिव हैंडराइटिंग में, और हर जगह ही ऐसे ही बाटा लिखा होता है, और अंदर की जो डिस्प्ले का स्टाइल है, जो भी मतलब डेकोरेशन है, वो बिल्कुल सेम होती है हर एक शोरूम की। नेक्स्ट पॉइंट है प्राइसिंग। सो डिपार्टमेंटल स्टोर में क्या होता है, price charge in different departmental store are not uniform. Uniform prices नहीं होते हैं, यानी हर एक स्टोर के अलग अलग प्राइस होते हो सकते हैं। जैसे कि आपने अगर दिल्ली में कोई बिग बाज़ार में कोई ड्रेस देखा है तो ज़रूरी नहीं है कि मुंबई में भी वो ड्रेस उतने ही रुपए का आपको मिले। तो डिफरेंट प्राइस चार्ज ये लोग कर लेते हैं एरिया के हिसाब से कि कौन से एरिया कैसे। लेकिन अगर हम इन शोरूम्स की बात की जाए, चेन स्टोर्स की बात करें जाए, तो इनके प्राइस यूनिफॉर्म होते हैं। जैसे कि अगर बाटा की एक चप्पल किसी शहर में अगर सौ रुपये की मिलती है तो दूसरी जगह पे आप किसी शोरूम में चले जाओ तो वो सौ रुपये में ही मिलेगी। तो प्राइसेस इनके यूनिफॉर्म होते हैं, यानी सेम होते हैं। नेक्स्ट इज एडवर्टाइजिंग। इसमें क्या होता है, जो ये डिपार्टमेंटल स्टोर होते हैं ये कहाँ एडवर्टीजमेंट करते हैं, लोकल सिटीज़ में जहाँ पे ये सिचुएटेड होते हैं, मतलब एग्जैक्टली जहाँ ये होते हैं वहाँ के लोगों में एडवर्टीजमेंट दिखाई जाती है। लेकिन इन शोरूम्स की, चेन स्टोर्स की एडवर्टीजमेंट जो है नेशनल लेवल पे दिखाई जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है और लास्ट पॉइंट है आपका फ्लेक्सिबिलिटी। अब जो डिपार्टमेंटल स्टोर है इसमें बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी है, मतलब आसान आसानी से आप कुछ भी जो है चेंजेस वगैरह ला सकते हैं। Can change policies according to the local opportunities, यानी अगर आपके एरिया में कोई अपॉर्चुनिटी है कि अगर आप थोड़ा बहुत डिस्काउंट दे के अपना सारा स्टॉक क्लियर कर सकते हैं तो ठीक है, आप अपनी पॉलिसीज चेंज कर सकते हो ठीक है, और जो है अपना स्टॉक सारा निकाल सकते हो। लेकिन अगर chain stores की बात की जाए तो यहाँ पे बिल्कुल भी फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है। पॉलिसीज़ जो है वो सारी कौन बनाता है, हेड ऑफिस ही बनाता है, और चेंजेस जो है वो आप अपनी मर्जी से नहीं कर सकते, आपको हेड ऑफिस से परमिशन लेनी पड़ेगी। बट ऐसा नहीं होता है क्योंकि यहाँ के प्राइजेस जैसे कि मैंने बताया था यूनिफॉर्म रहते हैं, इसलिए पॉलिसीज़ में चेंज नहीं होता है। हर एक चेन स्टोर में अपना एक ही पॉलिसी रहती है जो कि सब में चलती है। इससे वीडियो खत्म हुआ। Thanks for watching this video, please like share and subscribe.